गुड मॉर्निंग चिल्ड्रेंस आज हम लोग हिंदी के पहला chapter Hum Panchi Unmukt Gagan Ke पढ़ने जा रहे हैं। Hum Panchi Unmukt Gagan Ke रचयिता जो हैं, कवि शिवमंगल सिंह सुमन द्वारा रचित है। कवि शिवमंगल सिंह रचित जो है, जो इस रचित को रचना किए हैं, इस कविता में उन्होंने कुछ अपना इस प्रकार से बताया है। कवि शिवमंगल सिंह सुमन कहते हैं, Hum Panchi Unmukt Gagan Ke कविता में पक्षियों के माध्यम से स्वतंत्रता के महत्व को दर्शाया है। उन्होंने पक्षियों के पक्षियों के माध्यम से स्वतंत्रता को, स्वतंत्रता के महत्व को दर्शाया है। कवि के माध्यम से पक्षी कह रहे हैं कि हम खुले आका, आकाश में विचरण करते हैं। यदि हम पिंजड़े में बंद कर दिए गए तो हम अपना मधुर गीत नहीं सुना पाएँगे। पिंजड़ा भले ही सोने का क्यों ना हो, पिंजरा भले ही सोने का क्यों ना हो, खुशी में फड़फड़ाते हमारे पंख उससे टकराकर टूट ही जाएँगे। इसीलिए पिंजड़े में बंदी जीवन हमारे लिए महत्वहीन है। इसीलिए हमारी पिंजड़े में बंदी जीवन क्या है? बेकार है, महत्वहीन है, कोई उसका मतलब नहीं है। कहते हैं हम नदियों और झरनों का बहता जल पीने वाले हैं। कहते हैं, पक्षी कह रही है कि हम नदियों के जो झरनों का जो जल होता है वो हम लोग क्या करते हैं? पीने वाले हैं। नदियों का, झरनों का जल बहता क्या करते हैं वो हम लोग पीते हैं। पिंजड़े के अंदर न तो हमारी भूख मिटेगी और न प्यास। पिंजड़े के अंदर न हमारी भूख मिटेगी और न प्यास मिटेगी। हम क्या है, हम तो आज़ाद रहकर आज़ाद रहकर ही कोई कार्य कर सकते हैं ना। हम लोग क्या निबोरी खाना अधिक पसंद करते हैं। हम लोग निबोरी खाना जो है अधिक पसंद करते हैं, क्योंकि वो चाहे कितनी भी कड़वी हो, वो चाहे कितनी भी कड़वी हो, पर गुलामी में में रहकर सोने की कटोरी का फ़ायदा खाने से अच्छी है।
गुलामी में रहकर जो है कटोरी में खाना हमें, वो जो है हमें खाने का अच्छा फ़ायदा है। सोने के पिंजड़े में बंद रहकर हम अपनी गति और उड़ान को, सोने के पिंजड़े में रहकर अपनी गति और उड़ान को भूल जाएँगे। हम उसे नहीं उड़ पाएँगे, हम उसके अंदर क्या है, बंद के रह जाएँगे। और वो बताते हैं, कवि कहते हैं, हम आज़ाद रहेंगे तो इस सीमाहीन क्षिति से हमारी उड़ान की प्रतिस्पर्धा होगी और या तो हम आकाश की सीमा तक पहुँचेंगे, पहुँच जाएँगे, या उड़ते उड़ते ही अपने प्राण त्याग देंगे। कहने का ये अर्थ है कि हम अगर आज़ाद रहेंगे तो क्या होता है, सीमाहीन क्षितिज से हमारी उड़ान ही प्रतिस्पर्धा होगी, हम अपनी सीमा तक पहुँच सकते हैं और या तो हम हमें आकाश की सीमा तक पहुँच जाएँगे ही, पहुँच ही जाएँगे वहाँ पे। कहते हैं या उड़ते उड़ते ही अपने प्राण जो है त्याग देंगे। तो यही अंत में पक्षी मनुष्य से विनयपूर्वक कहते हैं कि भले ही हमारा घोंसला नष्ट कर डालो और टहनी का हमारा ठिकाना भी तोड़ दो, लेकिन जब ईश्वर ने हमें पंख दिए हैं, जब ईश्वर ने हमें पंख दिए हैं तो हमारी उड़ान में व्यवधान मत डालो। कहते हैं ईश्वर ने मुझे अगर प्राण दिए हैं तो मेरे उड़ान में कोई बाधा न डालो, व्यवधान न डालो। तो <clears throat> इस प्रकार उड़ने की आज़ादी छीनकर हमारे सामने जीवन मत छीनो। कहते हैं उड़ने की आज़ादी छीनकर हमसे हमारा जीवन मत छीनो। कहने का यही अर्थ है, कवि यही बताना चाहते हैं इस कविता में। तो कहते हैं हम पक्षी, Hum Panchi Unmukt Gagan के। पक्षी कहते हैं खुले आकाश में विचरण करते हैं हम। पक्षी कहते हैं हम क्या हैं, हम खुले आकाश में विचरण करने वाले हैं। और पिजर बंद, पिजर बंद गा पाएँगे, पिजर बंद गा पाएँगे।
तो कहती है, ये उनका स्वभाव है तथा उनका स्वाभाविक विशेषता है। यदि उन्होंने पिंजड़े में बंद कर दिया है हमको तो वह गा नहीं पाएँगे। अगर वो हमें पिंजड़े में बंद कर दिए हैं तो वह गा भी नहीं पाएँगे, क्योंकि गीत खुशी के गाए जाते हैं। और आकाश में उड़ने वाले पंछी जो होते हैं, पिंजड़े में बंद होकर कभी भी खुश नहीं रह सकते। आकाश में उड़ने वाले जो पंछी होते हैं, वो पिंजड़े में बंद होकर कभी भी खुश नहीं हो सकते। कनक तीलियों से टकरा कर पुलकित पंख टूट जाएँगे। तो कवि कहते हैं, हम उन्हें सोने के पिंजड़े में रख तो रखें तो भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ने वाला। कवि कहते हैं, अगर हम उन्हें सोने के पिंजड़े में रख भी देते हैं तो भी उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। पुलकित पंख टूट जाएँगे। कहते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है तो सलाखें चाहे सोने की हो या लोहे की, पर खुशी में फड़फड़ाते उनके पंख तोड़कर ही छोड़ेगी। तो वही कहने का मतलब यही है कि पुलकित पंख टूट जाएँगे। उनके जो पंख है सोने के पिंजड़े में बंद रहकर क्या होंगे, वो फड़फड़ाते हुए उनके पंख टूट कर गिर जाएँगे। हम बहता जल पीने वाले पक्षी ये बात जानते हैं, <clears throat> इसीलिए वो कह रहे हैं, नदियों और झरनों का बहता जल पीने की उन्हें आदत है। बह, उनको नदियों का बहता जल और झरनों का बहता जल पीने की आदत है। मर जाएँगे भूखे प्यासे, मर जाएँगे भूखे प्यासे। सोने के पिंजड़े का खाना पीना उन्हें अच्छा नहीं लगेगा और वह भूखे प्यासे मर जाएँगे। और वो क्या है, भूखे प्यासे मर जाएँगे। कहेंगे सोने के पिंजड़े का हमें खाना पीना पसंद नहीं है और वे भूखे प्यासे मर जाएँगे। कहते हैं हम तो भूखे प्यासे मर जाएँगे, लेकिन जो है इसका खाना नहीं पसंद करेंगे। कहीं भली है कटुक निबोरी, कहीं भली है कटुक निबोरी। कहते हैं कवि कहते हैं, उन्हें तो आज़ाद रहकर कड़वी निबोरी खाना पसंद है। उन्हें तो आज़ाद रहकर कड़वी निबोरी खाना पसंद है। निबोरी जानते हैं ना, वो नीम की जो होती है, लगती है उसकी फली, उसको निबोरी कहते हैं। तो कड़वी निबोरी खाना पसंद है, कहते हैं उनकी कड़वी निबोरी खाना पसंद है। गुलामी में मिली सोने की कटोरी, गुलामी में मिली उनके सोने की कटोरी की उनको अच्छे से अच्छा खाना मिले फिर भी वो नहीं खाना पसंद करेंगी। कनक कटोरी की मैदा सा, मैदे से कहते हैं फिर भी उन्हें गुलामी की जो है सोने की कटोरी में मैदा उन्हें कभी भी रास नहीं जाएगी, क्योंकि पराधीनता में मिले व्यंजन कभी स्वादिष्ट लग ही नहीं सकते। तो कवि कह रहे हैं किसी को बांध कर रखना और उसे अच्छे से अच्छे खाना देना, उसे अच्छे से अच्छे रखना, लेकिन वो रहना नहीं पसंद करेंगे। वो तो एक उड़ने वाली पंछी हैं। Hum Panchi Unmukt Gagan के, हम उड़कर अपनी ज़िंदगी को बहुत ही अच्छे से जी सकेंगे, लेकिन बंद कर, पराधीन में बंद कर हम इसको नहीं जी पाएंगे। गुड बाय बच्चों, फिर मिलते हैं। Take care.